जी, आप बताइए। हाँ।
सर कर्नाटक में अट्ठाईस सीट है।
हाँ।
अट्ठाईस में पिछले बार पच्चीस सीट आया था बीजेपी का। इस बार पाँच भी नहीं आते।
क्या कारण है इसके पीछे, क्यों?
कारण है चार पांच मुख्यमंत्री आते हैं, भ्रष्टाचार किया है, कर्नाटक का पूरा लूट दिया है। उसलिए क्या है, पिछड़े नेता अभी सिद्धरामैया है, पिछड़े वर्ग का नेता है वो सिद्धरामैया का बीस पच्चीस सीट आने वाला कर्नाटक में।
अच्छा, और जो अभी सुरेश का जो बयान सामने आया है, कांग्रेस के सांसद हैं, उस बयान को लेकर के क्या कहना है आपका, इस तरीके की स्टेटमेंट?
वो उसका वैयक्तिक है, वो उसका वैयक्तिक प्रॉब्लम।
सुरेश कुमार नहीं, डीके सुरेश। वो डीके सुरेश जी क्या बोल रहे हैं कि अभी कितना कर्नाटका ने जीएसटी में 4.6 लाख करोड़ के क्या टैक्स ये किया है 4.6, लेकिन अभी कर्नाटका को सिर्फ 50,000 करोड़ मिला है। और कल वो स्ट्राइक भी है जंतर मंतर में, उसलिए आए हम।
लेकिन उन्होंने जो स्टेटमेंट दी, भारत की अखंडता और संप्रभुता को तोड़ने की जो स्टेटमेंट दी, उसको कितना,
वो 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 क्या है उनका उनका
नहीं, वो पर्सनल कैसे हो सकता है? सांसद आप, आप बाकी स्टेटमेंट से ये वो पर्सनल कैसे हो?
नहीं नहीं, वो स्टेटमेंट तो बिल्कुल बिल्कुल गलत है, लेकिन वो कौन से कॉन्टेक्स्ट में बोल रहे हैं कि वो बोल रहे हैं हमारे साउथ नहीं नहीं।
अलग देश की मांग कर दी सर, कैसी
ये पहला देश के लिए हमारा कांग्रेस वाले जान दिए, अभी भी देने वाला हमें चाहिए।
अब अलग देश की मांग क्यों कर रहे हैं?
भड़काव करके ये कर रहे हैं।
अल-, अलग देश की मांग क्यों की? आप बोलिए ना सुरेश गलत।
नहीं जी, मोदी सरकार क्या किए है? ये राम मंदिर के नाम से ये वोट मांग रहे, हम भी हिंदू है, हम नहीं डालते बीजेपी को, कांग्रेस को डालते।
कांग्रेस तो कैसे डालेगी? कांग्रेस ने तो तेईस वकील खड़े किए थे राम मंदिर के विरोध में।
कर्नाटक में आके देखो जी, कर्नाटक
कांग्रेस ने तो तेईस, तेईस वकील खड़े किए थे।
नहीं जी, विरोध पक्ष नायक भी नहीं है उधर कर्नाटक
मैंने आपको क्या पूछा? मैंने आपको ये पूछा, जो सुरेश कुमार ने जो स्टेटमेंट दी है, आप उसको क्यों छोड़ दे सर?
छोड़ो जी सर,
कैसे वो देश दूसरे देश की मांग कर रहे हैं?
क्या क्या पांच साल में दस साल में क्या किए?
आप मुझे, आप बस ये बोल दीजिए उन्होंने सही बोला गलत बोला।
साउथ का बारे में पूछो, दिल्ली के बारे में मत पूछो।
दिल्ली नहीं, कर्नाटक के ही तो है वो।
वही तो बोल रहे हैं ना, हमारा पैसा आ रहा है, वो पैसा भी नहीं दे रहे। बीजेपी गवर्नमेंट कहाँ है उधर?
उन पर, उन पर, उन पर एक्शन होना चाहिए नहीं होना चाहिए?
वो वो अलग जी, अभी प्रतिभा निकले है।
अलग क्यों है?
अभी हम जंतर मंतर में
उन्होंने क्या कहा है? उन्होंने क्या कहा पता है आपको?
तुम एक बंदा कैसा है?
उन्होंने क्या कहा कि हमें अलग देश दे दो।
नहीं जी, वो उसका पर्सनल है,
वो पर्सनल कैसे? सांसद हो के पर्सनल हो गया।
उसको पूछने का, तुम हमको पूछे तो क्या है? देश
तो आप उन्हीं के सब, आप कह रहे हैं ना उन्होंने जो स्टेटमेंट दिया उसी लिए तो हम आए हैं यहाँ पे।
हमारे खड़गे साहब के बारे में पूछो, सिद्धरामैया के बारे में पूछो, बोलते तो अभी कर्नाटक से तीस पच्चीस है।
वो भी तो सांसद हैं कर्नाटक से। हाँ, तो मतलब आप मानिए ना उन्होंने गलत कहा है, जो गलत है उसको तो मानिए
आ, उसका क्या है वो मैं पढ़ा भी मैं देखा भी नहीं है उसका।
वही ना, जो चीज गलत है वो आप देखेंगे नहीं।
नहीं, गलत हुआ तो गलत बोलते हैं, अभी नहीं देखा है।
बिल्कुल गलत बोला है उन्होंने, बिल्कुल गलत।
गलत बोला तो ब- गलत है, कौन भी रहने दो, क्या कांग्रेस नहीं बीजेपी वाले गलत बोले तो भी गलत ही चाहिए।
हाँ बिल्कुल, जो गलत है वो गलत है।
के लिए कौन भी बोलने दो, देश के लिए हम भी नहीं नहीं, कौन भी कर सकता नहीं है इस देश में, सब इधर रहने का है, कौन नहीं चाहिए वो बाहर जाने का है, ऐसा सिस्टम है।
अलग देश की मांग कैसे कर सकते हैं? तो इस पर कांग्रेस को उन पे एक्शन लेना चाहिए ना।
पार्टी का नहीं जी, पार्टी का क्यों ले रहे हैं? एक आदमी बोले तो वो संबंध नहीं।
उधर डीएमके वो तो ब-, सनातन धर्म के लिए तमाम चीजें कहते हैं, तब भी आप बोल देते हैं पर्सनल है।
नहीं जी, वो उसका पर्सनल हो।
ये देखो जो स्टेटमेंट है उ-, उल्टी सीधी आएंगी तो पर्सनल हो गया।
नहीं जी, ऐसा गलत नहीं बात करने का, कौन भी रहने दो, मैं क्या बोल रहे
तो आप पर्सनल क्यों उसको आप बोलिए डंके की चोट पर गलत है।
वो गलत है ना, वो सब बोलने का नहीं करके बोल रहे कौन भी है।
हमारे कांग्रेस वाले भी गलत नहीं बोलने का करके बोल रहे हैं। मैं
सत्ता चला रहे हैं उनके साथ मिलकर के तमिलनाडु में आप कह रहे हैं कि कांग्रेस गलत नहीं है।
चले वो वो चलने वाला वो अलग है पॉलिटिक्स ऐसा
कैसे अलग पॉलिटिक्स है मतलब आप देश की संप्रभुता के बारे में कुछ भी बोलेंगे गलत है तो आप बोल देंगे पर्सनल है।
इस इस देश के लिए इधर तक आने को हमारा इंदिरा गांधी जवाहरलाल नेहरू राजीव गांधी सब है अभी है दस साल में
तो बाकी और जो लाखों स्वतंत्रता सेनानियों ने जो योगदान दिया उनके बारे में बात नहीं करते आप।
नहीं नहीं वो है ना सुभाष चंद्र बोस जी है
सुभाष चंद्र बोस जी के बारे में कौन नहीं जानता कांग्रेस ने क्या जासूसी करवाई है?
पार्टी छोड़ो जी खुद का पूछो सब लोग है हम
ये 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 एक तो इस बपोती से बाहर निकलना पड़ेगा कि इस देश को आज़ादी केवल कांग्रेस ने दिलाई। इस बपोती से बाहर निकलना पड़ेगा।
स, नहीं नहीं सब सब
अभी आपने पहले स्टेटमेंट दिया कि कांग्रेस ने इस देश को आज़ादी दिलाई।
अभी पहले बीजेपी नहीं था अभी है
हाँ, तो बीजेपी तो 1980 में आया।
हाँ अभी है।
कांग्रेस ये कैसे क्लेम करती है कि हम ही ने आज़ादी दिलाई देश?
कांग्रेस आजादी के लिए है अभी आगे भी रहेंगे हाँ, वल्लभ भाई पटेल भी हमारा मैं मैं भी मानता है ना वो भी बनने का था ना बनने का था नहीं किया उस टाइम गलत ना वो पैदा नहीं हुआ हमको उस टाइम हम पैदा नहीं हुआ था ना हमको क्या मालूम सरदार वल्लभ भाई को सैल्यूट है
अच्छा ये बताइए वल्लभ भाई पटेल को क्यों नहीं बनाया प्रधानमंत्री? प्रधानमंत्री क्यों नहीं बनाया? तो वो गलत था। हाँ तो वो गलत को गलत एक्सेप्ट कीजिए। जो अच्छे जो वो तो कांग्रेस के नेता है जो अच्छे हैं वो अच्छे हैं।
ये कांग्रेस भी रहने दो बीजेपी रहने दो अटल बिहारी वाजपेयी भी अच्छे है हम बोलते हैं कांग्रेस हुआ तो भी अटल बिहारी वाजपेयी के बारे में भी अच्छा है हमको हाँ thank you.
Thank you sir
Ji sir क्या नाम है आपका?
मेरा नाम महांतेश मखदुम फ्रॉम कर्नाटका
कर्नाटका कर्नाटका में कहाँ के रहने वाले सर?
बेಳಗಾವಿ
अच्छा कर्नाटका में सर क्या माहौल चल रहा है अभी? विधानसभा तो हो गया चुनाव कांग्रेस की सरकार बन गई। अभी लोकसभा चुनाव के लिए क्या माहौल है वहाँ?
इधर से कर्नाटक में वो कर्नाटका कांग्रेस गवर्नमेंट का वो प, पंच गारंटी है ना उसका वो फुल मॉब है कर्नाटक में भी।
हाँ।
वो गृहलक्ष्मी गृह ज्योति युवा निधि वो पांच गारंटी है वो नाइन्टी परसेंट गारंटी जनरल को पहुंचाएंगे हम्म।
नहीं अभी लोकसभा का जो चुनाव है लोकसभा चुनाव को लेकर क्या चल रहा है माहौल?
लोकसभा चुनाव में भी वो ये पिछले गवर्नमेंट है नरेंद्र मोदी गवर्नमेंट का ये प- बहुत दर वाड़ है इंडिया में वो कृषि लोग को बहुत।
आपका क्या नाम है?
हिमांशु जोशी।
हिमांशु जोशी कहाँ के रहने वाले हैं?
मैं देवभूमि उत्तराखंड से।
देवभूमि उत्तराखंड में कहाँ के रहने वाले हैं?
मैं उत्तराखंड में अल्मोड़ा डिस्ट्रिक्ट वेरी जी जागेश्वर धाम के पास में।
अल्मोड़ा अल्मोड़ा के रहने वाले हैं हाँ। जागेश्वर धाम के पास। क्या माहौल चल रहा है अभी देवभूमि में? किसके किस किस लाना चाह रहे हैं लोग केंद्र में?
सर देवभूमि तो मैं तो पहले भी 400 पार अभी अब की बार भी 400 पार।
हाँ।
मतलब पूरे ज़ोर लगाया पूरा शोर से मतलब बीजेपी ही आएगी। हंड्रेड परसेंट लिख के दे रहे हैं वहाँ से हम। पूरा मतलब मैंने एक हमारे वहाँ के दादाजी थे मतलब उनकी एटी ईयर्स के हुए हैं तो वो बोलते हैं कि मतलब बच्चों वोट किसी को देना तो मोदी को ही देना।
अच्छा।
मतलब
क्या कारण कुछ बताते होंगे ना इसके पीछे क्यों देना मोदी को?
सर कारण एक नहीं है ना, अगर एक कारण होता तो बताया जाता। अब उनने छोटे समाज से लेके हर जगह मतलब इतनी मतलब सुविधाएं, लाभ, हर घर जल देख लीजिए, हर घर नल देख लीजिए, हर घर उज्ज्वला गैस सिलेंडर देख लीजिए, जिसके पास आवास नहीं है आवास देख लीजिए आप, हर घर मतलब ऐसी कोई ऐसी कोई वो नहीं है जिसमें उनने कमी की। हर हर क्षेत्र में विकास किया है, चाहे आप विदेशी उसमें देख लीजिए, ट्रांसपोर्ट देख लीजिए, जीडीपी, हर चीज़ में मतलब पहले से जो दो मतलब इससे पहले बहुत विकास हुआ है इस बार।
अच्छा और जो विपक्ष तो कहता रहता है महंगाई है रोजगार नहीं है बेरोजगार घूम रहे हैं सब लोग युवाओं के लिए खास कर कहता
सर युवाओं के लिए सरकार द्वारा कई प्रकार के रोजगार दिए जा रहे हैं। अब आप बताइए, आजकल पढ़ा लिखा हंड्रेड परसेंट आदमी है, मतलब पढ़ा लिखा तो है लेकिन उसको पता नहीं, ये पता नहीं उसको क्या करना है, उसको अपना लक्ष्य मतलब ये पता नहीं है कुछ को कि हमने क्या करना है। जैसे आदमी बहुत पढ़ा लिखा है, उसको छोटा काम तो करना नहीं है। मैं आपको एक छोटा सा उदाहरण दे रहा हूँ, एक चाय वाला, एक चाय की टपरी वाला दिन में पाँच सौ चाय बेचता है, वो करीबन दिन का तीन चार हज़ार बच, बचा लेता है, महीने का अस्सी नब्बे हज़ार बचाता है वो। एक हमारा B Ed M A B A B S C वाला, उसको छोटी नौकरी नहीं करनी है तो रोजगार खुद भी तो देना पड़ता है, ये थोड़ी कि स्वरा सरकार दे रही है। अब हर जगह से सरकार तो वो नहीं कर सकती ना सर।
अच्छा और अभी उसके अलावा अगर बात की तो राहुल गांधी के बारे में क्या विचार है आपका? आजकल यात्रा कर रहे हैं वो।
सर उससे कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। जहाँ पे उनने यात्रा की, जहाँ पे भी राहुल गांधी ने यात्रा की, वहाँ से वो डूबे। आप चाहे कहीं का भी देख लीजिए। पहले मैं तो कई जगहों में घूम चुका हूँ, छत्तीसगढ़ में भी पहले कांग्रेस की थी, बट इस बार भी वहाँ मैं छत्तीसगढ़ गया था, लेकिन बीजेपी का इतना अच्छा माहौल कि वहाँ मतलब कांग्रेस को कहाँ फेंक दिया पता नहीं चला।
हाँ।
राजस्थान में देख लीजिए, कहीं भी मतलब आप देख लीजिए, मतलब बहुत।
हाँ, राजस्थान से भी यात्रा निकाली थी उन्होंने।
जी जी, फ्लॉप होगी ना सर। अब ये देखिए, एक मतलब एक एक अब वो वो राहुल गांधी जी हमारे ऐसे नेता हैं, ऐसे भावी नेता हैं जो समय आने पे वोट के चक्कर में टोपी भी पहन लेते हैं, वोट के चक्कर में माला भी पहन लेते हैं। अब उनको ये समझ में नहीं आता कि टोपी पहननी है कि माला पहननी है। मतलब वोट बैंक की ऐसी राजनीति बना दी है कि कोई वो नहीं है।
और कभी कहते थे कि जो मंदिर जाते हैं वो लड़कियों को छेड़ते हैं ये भी स्टेटमेंट थी उनकी किसी।
तो सर वो अयोध्या फिर उनको जाए, वो तो फिर दोबारा खुद जा रहे हैं ना, अब मंदिरों में क्यों जा रहे हैं, अब वो केदारनाथ बद्रीनाथ में क्यों जा रहे हैं, अब वो परसों अयोध्या गए थे।
केदारनाथ का भी आपने कहा मेरे को याद आ गया उन्होंने कहा था मैं जाऊंगा तो पैदल जाऊंगा लेकिन हेलीकॉप्टर से पहुंच गए थे वहाँ।
तो सर वो उनकी अब क्या कहें, खानदानी रईसी परिवार है, अब क्या कहें उनके बारे में, कुछ नहीं कह सकते सर, रईसी परिवार है।
कुछ नहीं कह चलिए ठीक धन्यवाद। अब युवा से भी बात कर ली काका हैं काका से भी बात करेंगे। क्या नाम है आपका?
सत्यनारायण
सत्यनारायण जी कहाँ के रहने वाले हैं?
राजस्थान के नौगौर नागौर जिला डेगना तहसील रामश्री गाँव।
राजस्थान में कहाँ के? नागौर नागौर जिला के रहने वाले क्या माहौल चल रहा है? क्या माहौल चल रहा है अभी? केंद्र में किसको लाना चाह रहे हैं? किसकी सत्ता लाना चाह रहे हैं?
मोदी जी मोदी जी को।
मोदी जी को?
बिल्कुल।
क्यों क्या कारण है? क्यों चाहिए मोदी फिर से? दो बार तो हो गया।
मोदी तो मुमकिन है।
हाँ।
अच्छे आदमी
तो राहुल गांधी कहाँ जाएंगे फिर?
और तो क्या पता हमारे को।
हैं?
उनकी पार्टी वाले को मालूम है हमारे तो हम
अशोक गहलोत का क्या आगे अभी भविष्य नजर आ रहा है?
अभी तो कुछ नहीं है।
कुछ नहीं है।